हेलो गाइस, जैसा कि देख सकते हैं हम मैं एक और न्यू वीडियो के साथ आ गया हूँ। आज की वीडियो इस प्रकार से कि आज हम जीमेल अकाउंट बनाना सिखाएंगे, वो भी एक Android phone से। ठीक है गाइस, अगर आप इस चैनल में नए हैं तो please subscribe to my channel and like share also comments. और चलिए वीडियो को बिना लेट लपाट के शुरू करते। हेलो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ गया हूँ। आपको सबसे पहले जीमेल अकाउंट बनाने के लिए जीमेल ऐप को ओपन करना होगा। चलिए ओपन करते हैं। जैसा कि देख सकते हैं गाइस, मैंने पहले से ही अपना एक जीमेल अकाउंट बना के रखा है। मैं एक और नया ऐड करने वाला हूँ इसमें। आप ध्यान से देखिएगा कि जीमेल अकाउंट कैसे बनाया जाता है। बहुत ही इजी ट्रिक है, बहुत ही आसान है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आपको ऊपर दिख रहा होगा एक थ्री डॉट का ऑप्शन दे रहा है, उसके जस्ट साइड में राइट साइड कॉर्नर में देखिएगा मेरी एक पिक दिख रही होगी आपको। इसे लोगो पे क्लिक करना है, मेरे पिक वाले लोगो पे, ठीक है। तो चलिए इस पर क्लिक कर लेते हैं। Then यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि मेरा अकाउंट पहले से ही एक बना हुआ है। मैं एक आप लोगों के लिए और एक अकाउंट बनाने वाला हूँ, जिससे आप लोग भी बहुत इजी तरीके से जीमेल अकाउंट बना सकते हैं। जैसा कि देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिल रहा है आपको। सबसे पहले यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ऐड अनदर अकाउंट का, ठीक है। Then उसके बाद दूसरा ऑप्शन मिल रहा है आपको manage accounts on this device, ठीक है गाइस। तो हमको नया क्रिएट करना है, तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, सबसे पहले ऐड अनदर अकाउंट पे क्लिक करना है। चलिए क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, जैसा कि Google's, Outlook, Yahoo, Exchange and Office, other, इस तरह कुछ ऑप्शन दिए गए हैं। तो हमको जीमेल अकाउंट बनाने के लिए सबसे पहले फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। चलिए क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे कुछ सेकेंड मांगेगा और अगर आपने पैटर्न डाला होगा तो वो भी आपको मांगेगा। चलिए मैं फिंगरप्रिंट लगा देता हूँ। जैसा कि देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे ईमेल और फ़ोन नंबर का ऑप्शन दे रहा है। तो हमको क्या करना है, यहाँ पे और दो ऑप्शन मिल रहा है। एक नीचे जस्ट उसके देख सकते हैं फॉरगेट ईमेल का ऑप्शन दे रहा है, क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन दे रहा है। तो हमको क्या करना है, क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पे दो ऑप्शन और देखने को मिलते हैं, for myself and to manage by my business, ठीक है। तो यहाँ पे to to manage for my business पे ना क्लिक करके सबसे फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है, फॉर my self पे, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं गाइस दो ऑप्शन और मिलता है आपको देखने को, first name and last name. तो चलिए मैं नाम लिख देता हूँ फर्स्ट नेम अपना, और लास्ट नेम भी यहाँ पे लिख देते हैं।
देख सकते हैं। फिर यहाँ जाने के बाद देन नेक्स्ट करना है ऑप्शन को, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसा कि देख सकते हैं गाइस यहाँ पे बर्थ डिटेल को आपको फिल करना होगा, तो चलिए फिल कर देते हैं। तो फिल करते हैं। जेंडर आपको करना है, मेल है या आप फीमेल है, तो फिल कर देते हैं इसको भी गाइस। मेल पे क्लिक करके देन यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है।
चलिए गाइस यहाँ पे मैं अपना नाम फिल कर लेता हूँ और यहाँ पे हमेशा स्मॉल में रहेगा आपका नाम, ठीक है। और यहाँ पे कुछ अंक भी लिख लेते हैं, जैसा कि यहाँ पे कुछ भी आप लिख सकते हो, जैसा कि मैं वन टू थ्री फोर लिख रहा हूँ। और यहाँ पे इसके बाद देन आपको क्या करना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए गाइस, नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इस तरह कुछ ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे इसलिए ऑप्शन आ रहा है क्योंकि आपने पहले से एक अकाउंट बना रखा है, उसके लिए इसमें आपको कुछ ना कुछ एडिट करना पड़ेगा। चलिए मैं बताता हूँ आपको कैसा इसमें कुछ ना कुछ एडिट करना है, ठीक है गाइस। चलिए आप ध्यान से देखिएगा इसको, और सबसे पहले इसमें इसको पूरा कट कर लेते हैं। देन चलिए गाइस फिर शुरू से अपना नाम लिखते हैं यहाँ पे, जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे कुछ ना कुछ थोड़ा सा ही चेंजेस करना पड़ेगा, ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे ये लिख रहा हूँ और यहाँ पे कुछ ना कुछ चेंज कर दीजिएगा आप, जैसा कि वन टू थ्री फोर या फिर कुछ और भी लिख सकते हैं, जैसे कि मैं लिख रहा हूँ फोर जीरो सेवन फोर लिख रहा हूँ, ठीक है गाइस। यहाँ पे उसके बाद देन आपको क्या करना है, नेक्स्ट पे, जैसा कि गाइस यहाँ पे मैं अपना पासवर्ड इंटर कर देता हूँ। पासवर्ड इंटर करने के बाद आपको देन उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। चलिए गाइस क्लिक करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पे, जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे वेट करने के बाद आपको देख सकते हैं यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आ जाएगा। इसको यहाँ पे लिख देना है एस I am इन पे क्लिक कर देना, ठीक है गाइस। चलिए क्लिक करते हैं, तो क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं गाइस यहाँ पे मेरा अकाउंट बन चुका है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ नीचे सबसे आना है, यहाँ पे I am agree पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ से वेट करेगा और यहाँ पे देख सकते हैं आपके स्क्रीन पे कुछ वेट करा रहा है यहाँ पे। और उसके बाद देना आपको दोबारा से यहाँ पे जीमेल अकाउंट पर क्लिक करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं क्लिक कर दिया हूँ। मेरे स्क्रीन पे आप देख सकते हैं गाइज यहाँ पे फिर से अपने ऑप्शन पे जाता हूँ लोगो पे, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा जीमेल अकाउंट क्रिएट हो चुका है। Thanks for watching this video. मिलते हैं एक और न्यू वीडियो और टेक के साथ।